नमस्कार दोस्तों मैं हुश्ण शिकांत और हमारे साथ है पुर्शोत्तम जी पुर्शोत्तम क्या हल है अच्छा है पटना जा रहे हैं जो कि बहुत लंबा सफर है और स्कूटी से जाना है और हम ड्राइब करेंगे और सासी भाई बैठेंगे अच्छा चलाने वाले से ज्या कि यह सक्चा होते हैं जाने में बिलकुल बिलकुल हम बैठ लेंगे बहुत बढ़ियां बैटते हैं हम हाज कर शेट मिल जाए तो और हम बढ़ियां बैठते हैं चीप कहाली है जो बारा गॉओं है आरवल जिला के अरवल परखंड के सभुत पंचायत का एक गौओं है अभी में से कुछ कलाकारों से बाचित करने थी और उनसे मुलाकाते हुई खत्म हो चुका है और आज हम लोग साम के समय में पटना लोग रहा है पटना के तुम मरेंग ड्राइब से बत्ते हुए पटना ले जाएंगे चलिए चलते हैं अब यहां पर आके सीमा समाप होती है अब हम लोग आगे हैं पटना औरंगाबाद लिशनल राइव और राइव अब आगे अगे लिए जाए अब लोग आ गया है पे ट्रूल पंप पर लिए जाएगा गाड़ी में इंधन की बहुत आवशकता है तो लिए लिए जाएगा ग जाएगा उसके बाद हम दोग चलेगी है अब इसकरा दीजिए वाह बहुत बढ़ी है तायर में हवा की कमी लग रही है इसलिए यहां तो गाड़ी बुखा गया है अब बटना जाने से पहले यहां पर हमचे करा लेते हैं और यहां पर देले लेते हैं उसक्ताइब अबट चाहिए वाह बीट अभी हम लूग महाबलीपूर पहुंचने वाले हैं और यहां से दो रास्ता निकलती है यह पाली गण्ज होके पटना जाती है और रिकी लिए पाली गण्ज होके नहीं जाएंगे उसी थे पटना जाएगे यह रास्ता जो आपको बोर्ड दिख रहा है गभास यह भाल ल कलमा क्षराज नेर्ट एक लाएंस क्षड़ कह एक है सुनु हो चुका है ये Press के दोनों तरफ यहले खेती बारी है जंप के तिल्च या यह मार्केट के बाद कनफा आएगी तक कंफा कनफा के बाद हम लोग हाईवे छोड़ देंगे और नहार से जाएंगे जो कि नहर वह नहर आती है डेहरी और सोंसे और हम लोग वसी नहर से जाएंगे पटना एम्स तक जो कि वह नहर रुकनपूरा नहार के लोग के फिली नाम से भी जाना जाता है साइदा बाद हम लोग आपनों पूल प्रो बना हुआ है हम लोग यहां से हम लोग का नहरोड सेचल लाइंगा है नहरोड चलेंगे नहरोड अच्छा है प्भाइय नहर रेय रोट पर जोसögी हम लोग छोड़ दिये यह हम लोग नहर रोड इसको बोलते हैं जो कि एन वर्ट जो देख रहे हो लोना दिखाइगा इसने अपनी नहीं है जिससे में धान रुपाय का उससे में पानी आ जाती है धान रुपाने से पहले यहां से हम लोग बिकरम पहुंचेंगे बिकरम यहां से 6 किलोमीटर है बिकरम लक्स पे पहुंचेंगे यह देखिए यह है चिमनी भठा जो इस पे इंट बनता है और यह यहां से लाइन कि इसमें डेहरी अंसों से पटना चलती थी अंग्रेज़ों के जमाने में और उस पे समान बैपारी लोग अपना समान लेकर है वे पर पारी ये ये लोग ने पानी माधिन हो ते यह दो कर नहर बहुत और गहरा नहर था और भी तो भरा गया है और किया सकार का सेवाओर को तद्याल कि ये सब गरिब गरीब्लों का स्वार और मिटाइक有點 शञें आप लिगल कि माना में मिटेंब्ल—अब करता था लेकिन उस पर मिटी का बना हुआ वो खपड़ा से छाया हुआ रहता था लेकिन अभी आपको देख रहे होंगे कि एक भी खपड़ा का छाया हुआ नहीं है सब करकट से है देख रहे हैं लेकिन जो खपड़ा से छाया हुआ जो रहता है घर मिटी वला वो बहुत अं मज़ा नहीं आएगा मीटी का घर्म का जो आप छट पुजा के जी जिम्पारन होता है उस दिन अगर आप इरोण नहर से जाएंगे ना तो बहुत सारा ब्रेकर मिलेगा क्यों इसलिए मिलेगा कि जगा जगा पे नहर किनारे यहां पे छट पुजा लो करते हैं नहर में और ब जाने से बच गयते हैं वैसे हमको नहर पर याद है कहां कहां ब्रेकर है और उस दिन हम जा रहे थे जिस दिन छट पुजा खंतर होती है उसी दिन हम जा रहे थे उसी में हम अचानक मीटी का बना हुआ ब्रेकर मिल गया था ज्यादा स्पीड गारी नहीं थी इसलिए कुछ नहीं हुआ नहीं तो अगर गारी स्पीड में रहती तब तो दिन हम नाहर में ठेकाई चले जाते हैं अगर वो मीटी का छट पुजा में बनाते हैं बेरेकर तो फिन छट पुजा के बाद उनको हटा भी देना चाहिए दोफ गज़ते हैं इसे आगे हम लोग नुकिशने वाले हैं लोग मार्गेट में नहीं जाएंगे लेकर लग से आगे लोग बढ़ जाएंगे दिकरम लुट के बात हम लोग नवत पूर पूंचेंगे नवत पूर लख बहुत बढ़ी कर रहे थे तो नकल कर रहे थे कि मागे में कैसे बोलते हैं आइसे खूब बोल रहे थे तो उसी में और रहे थे तो इसे गाते हैं तोहरे नम मालिखा हलियो काट के बले डवा से करेजवा में गेजान हमरों के ले ले चल ससुररिया बंद कई के गोदरे जवा में गेजान हमरों के ले ले चल ससुररिया बंद कई के गोदरे जवा में गेजान कहां तक दिमाग लगा सकता है लिखने वाला राइटर हम लोग अभी बिकरम पहुंची गया है बिकरम लख पे यह लख है जो कि यहां से दो रूट जाती है यह एक रूट जाती है लेट एक तरफ राइट जो कि लेफ तरफ रूट चल जाती है बिकरम बजार में और इधर से पटनान एने च वण ठीनाइन पर चल जाती है जो हम लोग एने छोड़े उसी एने पर चल जाती है यह लख है और यह देखिए बेवफाद चाय वाला जो कि अब चाय पीना है यह हम लोग अभी देखिए बेवफाद चाय वाले के पास हम लोग चाय पीने जा रहे हैं यह देखिए अभी हम लोग विक्रम लग पे चाय पी रहे हैं यह देखिए इधर चली जाएगी एनेच पे जो हम लोग एनेच चोड़े उधर चल जाएगी और इधर सिधे चले जाएगी इधर राइट साइड चल जाएगी पालिगन और यहां से हम लुक्षी देच चल जाएगे नवात्मूर और यह है मंदिर जो के यहां पे साधी भी होता है यह देखिए हो रहा है सायद आज कुछ था है यह सेड़ी को देखिए चाठ पुजा बना हुआ है यह देखिए यहां पे हांडी चमपारन मीठ है यहां पे अगर नहर से आप जा रहे हो और अंगाबाद तो यहां पर आप रूप कर यहां पे चमपारन मीठ का स्वार ले सकते हैं इसको गांज करते हैं जो कि इसमें धान का वो धान का पुवाल है जो कि धान को इसमें से जार लिया जाता है इसे पीटने के बाद as April aiming में बना हुआ है चिमन इसमें बड़ा सा कडाही लुख चढ़ा कर उचन जाता है इसमें बड़ा से कडाही में डाला जाता है और वहां समिध में तर धानका इसमें बड़ा में डहाएं YOU लोग बाइक से लगए लोग और लेते हैं ये छोटी नहार वहां जो लख विक्रम लख के बगए से ये इसमें पानी आती है और वहां से भणाया हो गया है अभी नया नया इसका निर्मान हुआ है आए बने रहे हैं यहां पर हम लोग नवत्पूर्ट लग 6 किलमेटर है यहां से साधी का महौल है पंडाल बन रहा है देखे हम लोग पटना पहुंच गया है हम लोग चले गया था जैन मंदिर घुमने उसमें लेट हो गया आखिरकार हम लोग मरिंग ड्राइब पहुंच गया है यहां पर यह देखे काफी शुर्ण शरावा के साथ में यह देखे यह बायां तरफ गंगा नदिक आई यह है पूल बना हुआ है यहां पर जोकि नीचे में ट्रेंड जाती है उपर में गाडिया जाती है जोकि सुन्पूर से जोड़ता है पूल को और यहां देखिया संड संडे का महौल है और हम लोग को यहां पर जाम मिल गया काफी सारा जाम काफी लंबा जाम है हम लोग जाम के चलते फुलवाडी तरफ चे नहीं गया और यह देखिए आज हम लोग पर यहां पहली बार यहां जाम मिला जाम से आगे बढ़ते हुए संडे का महौल है पुरा यहां मस्ती कने लोग आते हैं सहर सपाटा एक मां आखड़वाला अब यहां पर देखें लोग पटना पहुंच गया है अभी हम लोग मरीन ड्राइब से आ रहे थे तो अभी हम लोग यहां पर जाम में फस गये पूल के नीचे दिखा पूल के नीचे और हम लोग जाम के बाद इधर आम लोग आ गए हैं और आज संडे का टाइम है इसलिए अ संडे को बहुत सारे लोगों को छुटी रहता है तो आते हैं गुमने यहां पर मस्ते करने टाइम बिताने आपको भी कभी मोका मिले तो जरूर आईए मरीडराय पे और आनंद लिजिए हैं के साम के वक्त में आईए खुब आनंद लिजिए तो मिलते हैं अगले ब्लोग मे अजली मिलते हैं चैनल को सबस्क्राइब कें जिए भाग दोड़ को देखेली बहुत धन्यवाद कर देजिए महारा कर देजिए कर दिये कर दिए बूंप कर दिये कर दो कर दो